ये कहानी है एक 11 साल की बच्ची निम और उसके फादर जैक की, जो इसकी मॉम की डेथ के बाद एक आइलैंड पे अपनी दुनिया बना लेते हैं। उस आइलैंड का नाम वो निम्स आइलैंड रखते हैं। निम अपनी इमेजिनेशन की दुनिया में मस्त और खुश रहती है और वहाँ के जानवरों से दोस्ती कर लेती है, जैसे कि एक सी लायन जिसका नाम वो सल्की रखती है, एक लिजर्ड जिसका नाम फ्रेड रखती है, एक टर्टल जिसका नाम चीका रखती है और एक गैलीलियो नाम का सी बर्ड। एक दिन जैक आइलैंड पे रिसर्च के लिए जाता है, लेकिन एक बुरे तूफान की वजह से वो वहीं फंस जाता है और टाइम से वापस नहीं आ पाता। दूसरी तरफ अलेक्जेंड्रा, एक बुक राइटर जो लोगों में बैठने से और गंदगी से घबराती है, वो कैसे निम के लिए अपने घर से निकल आती है, ये सब जानने के लिए आइए देखते हैं कि इस कहानी में आखिर क्या होता है। मूवी की शुरुआत निम अपनी मॉम की कहानी से करती है। निम की मॉम असल में समंदर और उसमें रहने वाले जानवरों में काफी दिलचस्पी लेती है। एक दिन ब्लू व्हेल के बारे में जानने के लिए वो समंदर की गहराइयों में जाती है, मगर एक बकनियर शिप के कारण ब्लू व्हेल डरकर मॉम को खा लेती है। पीछे सिर्फ जैक और निम रह जाते हैं। निम और जैक एक दूसरे को ये हौसला देते हैं कि कभी तो वो इनको मिलेगी और इस तरह अपनी छोटी सी शिप पे पूरी दुनिया का सफर तय कर लेते हैं। इसी सफर के दौरान उनको एक आइलैंड मिलता है जहाँ कोई भी नहीं होता। इसी आइलैंड को वो अपना घर बना लेते हैं और अपनी जरूरत की सारी चीजों का बंदोबस्त कर लेते हैं। हर हफ्ते वहाँ एक शिप आती है जिसके जरिए उनको बाकी दुनिया से जरूरत का सामान एक डब्बे में मिलता रहता है। उस डब्बे से निम को अपनी फेवरेट राइटर अलेक्जेंड्रा की लिखी हुई किताब एलेक्स रोवर मिलती है, जिसको देखकर वो काफी एक्साइटेड हो जाती है। निम कभी स्कूल नहीं गई होती और यही आइलैंड उसका स्कूल होता है। किताबों की दुनिया और अपने जानवर दोस्तों से वो सब कुछ सीख लेती है। बाकी रही कसर जैक पूरी कर देता है और क्योंकि वो खुद भी एक साइंटिस्ट होता है। आइलैंड पे ही इन्होंने अपने लिए सब्जियां उगाने का इंतजाम किया होता है जिससे वो अपना खाना खाते हैं। निम बैठी सब्जियां काट रही होती है जब जैक एक और छोटा जानवर लेकर घर आता है। निम एलेक्स रोवर किताब पढ़ना शुरू करती है। उसकी इमेजिनेशन इतनी अच्छी होती है कि वो किताबों के जरिए सारी दुनिया घूम लेती है और कहीं भी घुस जाती है, जैसे कि अलेक्जेंड्रा की इस किताब में। दूसरी तरफ अलेक्जेंड्रा को दिखाया जाता है जो अपनी किताब लिखने में मगन होती है, मगर तभी एक स्पाइडर से डर के वो अपनी जगह से उठ जाती है। स्पाइडर को वहाँ से भगाकर वो ढेर सारे हैंड सैनिटाइजर मंगवा लेती है। अलेक्जेंड्रा बहुत ज्यादा टेंशन में होती है क्योंकि वो अपनी किताब मुकम्मल नहीं कर पा रही होती। रिसर्च करते समय उसे निम्स आइलैंड नजर आता है, जिससे उसे मालूम होता है कि वहाँ जैक रहता है। वो जैक से वॉल्केनोज के बारे में जानने के लिए उसे ईमेल करती है। जैक को पता चलता है कि जगमगाता हुआ एल्गे देखने का दिन आ गया है, तो वो अपनी बोट तैयार करके उस तरफ जाना चाहता है। निम उसके साथ जाने के लिए नहीं मानती। जैक उसे बार-बार अपने साथ चलने को कहता है, मगर निम उसे कहती है कि अब वो छोटी बच्ची नहीं रही।
जैक अपना सारा सामान लेकर वहाँ से अपने सफर पे निकल जाता है और निम को बताता है कि वो दो दिन में वापस आ जाएगा। दोनों आपस में एक सैटेलाइट के जरिए एक दूसरे से बात करते हैं। जैक के वहाँ से जाने के बाद निम अपने दोस्त सेल्की के साथ खूब डांस करती है और मजे करती है। तभी उसकी नजर जैक के कंप्यूटर पे पड़ती है, जहाँ वो देखती है कि जैक को दो ईमेल्स आई हुई हैं। उनमें से एक ईमेल एलेक्स रोवर यानी अलेक्जेंड्रा की तरफ से होती है। निम उसकी मेल देखकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाती है और उसे जवाब देती है कि जैक उसकी जरूर मदद करेगा, पर अभी रिसर्च करने के लिए निकले हुए हैं और दो दिन तक वापस आ जाएंगे। अलेक्जेंड्रा ये जवाब सुनकर खुश हो जाती है और उसे निम का नाम भी काफी मजेदार लगता है। जैक एल्गे को देखकर हैरान रह जाता है क्योंकि उसने ऐसा नजारा कभी भी नहीं देखा होता। वो समंदर की खूबसूरती देख ही रहा होता है कि तभी उसे महसूस होता है जैसे बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। तभी बहुत तेज बारिश शुरू हो जाती है और जैक समझ नहीं पा रहा होता कि वो क्या करे। तभी एक बहुत ऊंची लहर आती है और उसकी पूरी बोट पानी से भर जाती है और वो पानी में गिर जाता है। बोट को पकड़कर किसी तरह वो बोट के अंदर जाता है। दूसरी तरफ निम आराम से सो रही होती है जब उसे महसूस होता है कि तेज हवा चल पड़ी है। सारे घर की खिड़कियां जोर से बजने लगती है। वो कंप्यूटर टेबल को भागकर ढक देती है और सब खिड़कियां बंद कर देती है। निम सारी रात अपने फ्रेंड और सेल्की के साथ गुजार देती है। सुबह उठते ही वो सफाई करने लगती है, मगर सबसे पहले सैटेलाइट और बिजली की तारें लगाती है ताकि जैक का पता कर सके। वो जैक को सैटेलाइट की मदद से कॉल करती है, मगर उसकी तरफ से कोई जवाब नहीं आता। जैक अपनी बोट में नीचे पानी में गिरा होता है जब एक गैलीलियो उसे जाकर जगाती है। वो घबरा के उठता है और अपनी बोट से पानी निकालने लग जाता है। उसको भूख लगी होती है तो वो अपने लिए फिश पकड़ने पानी में छलांग लगाता है कि तभी वो गैलीलियो उसकी मछली ले लेता है। वापस बोट पे आकर वो देखता है कि गैलीलियो उसी के लिए फिश जमा कर रहा है। जैक समझ जाता है कि ये निम का ही एक दोस्त है। जैक उस गैलीलियो से बातें कर रहा होता है कि उसकी बोट को चारों ओर से शार्क्स घेर लेती हैं और उसकी बोट पे टक्कर मारती हैं, जिससे बोट के अंदर सुराख हो जाता है और मजीद पानी भरने लग जाता है। निम जैक को ढूंढने के लिए निकलती है, मगर वो उसे कहीं नजर नहीं आता है। वो उम्मीद करती है कि जैक अपने दिए हुए टाइम पे वापस आ जाएगा। वो वापस घर जाती है तो कंप्यूटर पे अलेक्जेंड्रा की एक और मेल आई होती है, जिसमें वो निम को बताती है कि उसने एक बुक लिखनी है, तो अगर जैक नहीं है तो क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो। वो निम से वॉल्केनो के बारे में पूछती है और निम उसे बताती है कि वो वॉल्केनो एक बार फटा था और वो नजारा खूबसूरत होने के साथ साथ जानलेवा भी था, मगर अब उस वॉल्केनो के करीब कोई नहीं जाता। निम उस वॉल्केनो पे चढ़ती है और उसके अंदर देखती है तो वो खाली होता है, उसमें कोई लावा नहीं होता।
वो वापस जाने लगती है कि तभी उस पे से पत्थर गिरने लगते हैं। निम जल्दी से उस पहाड़ से नीचे उतरने का करती है, मगर जिस दरख्त से वो अपनी रस्सी बांधती है वो दरख्त गिरने लगता है। इससे पहले वो दरख्त गिरता और निम को साथ लेकर जाता, निम जल्दी से अपनी बॉडी पे से रस्सी खोल देती है, मगर तभी वो उस पहाड़ से नीचे स्लिप हो जाती है और उसकी टांग पे चोट लग जाती है। घर वापस आते वक्त निम की नजर समंदर पे पड़ती है तो कोई शिप आइलैंड के करीब आ रही होती है। वो शिप वैसी ही होती है जैसी उसने अपनी मॉम की Story में सुनी होती है। बकनियर शिप एक छोटी बोट के जरिए एक कैप्टन और पायरेट्स आइलैंड पे आते हैं। निम दरख्त पे चढ़कर उनको देख रही होती है और उनकी बातें सुनती है कि वो किस तरह दो दिन बाद यहाँ पर और बहुत लोगों को लाएंगे और पार्टी करेंगे। निम तभी सोच लेती है कि वो इनको यहाँ नहीं आने देगी और जैक को बताएगी कि उसने आइलैंड की रक्षा की है। निम वापस घर जाकर अपनी पट्टी करती है और अलेक्जेंड्रा को मेल करती है कि उसके साथ क्या हुआ है और अब बाकी इंफॉर्मेशन वो उसको तभी दे सकती है जब उसके डैड जैक वापस आएंगे। अलेक्जेंड्रा ये ईमेल पढ़कर हैरान होती है और निम से पूछती है कि तुम कौन हो और कितने साल की हो। निम उसे बताती है कि मैं ग्यारह साल की हूँ और आइलैंड पे अकेली हूँ। उसके डैड समंदर में एल्गे देखने गए थे और शायद फंस गए हैं वहाँ। अलेक्जेंड्रा ये सब पढ़कर परेशान हो जाती है और निम से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ। निम उसे आने का कहती है और उसे बताती है कि मैं बहुत डर रही हूँ। अलेक्जेंड्रा ये सुनकर घबरा जाती है और उसे बताती है कि मैं बाहर जाने से और लोगों में घुलने मिलने से डरती हूँ और इसी वजह से मैं सोलह हफ्तों से घर से बाहर भी नहीं निकली। बीच में हम आपको बताते चले कि अलेक्जेंड्रा और निम की ईमेल साथ साथ अलेक्जेंड्रा की बुक का हीरो एलेक्स रोवर भी पढ़ रहा होता है। एलेक्स रोवर अलेक्जेंड्रा को कहता है कि क्या तुम सच में इस बच्ची को ये कहोगी? अलेक्जेंड्रा उसको इग्नोर करके निम को वो ईमेल भेज देती है। निम ये पढ़ करके अलेक्जेंड्रा सोलह हफ्तों से अपने घर से बाहर नहीं निकली बिल्कुल हैरान हो जाती है। एलेक्स रोव कैरेक्टर हर वक्त ही अलेक्जेंड्रा के साथ होता है, चाहे वो कहीं भी हो, क्योंकि वो उसकी किताब की वजह से उसकी लाइफ का सबसे अहम हिस्सा बन चुका होता है। अलेक्जेंड्रा निम से पूछती है कि वो है कहाँ और निम उसे बताती है कि मैं साउथ पैसिफिक के एक आइलैंड में हूँ जो कि बीस डिग्री साउथ और एक सौ बासठ डिग्री वेस्ट पे है। अलेक्जेंड्रा बहुत सारी एजेंसीज को कॉल करके उनसे मदद मांगती है, मगर कोई भी उस आइलैंड पे जाने को तैयार नहीं होता। निम अलेक्जेंडर को इस आइलैंड की लोकेशन किसी को भी बताने से मना करती है और साथ में ये भी बताती है कि बकनियर पायरेट भी उनके आइलैंड पे आ रहे हैं और वो उनसे अपने आइलैंड को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। बकनियर्स के वहाँ आने से पहले निम मुख्तलिफ जाल बिछाती है ताकि उनके आने पर उनको आइलैंड से भगा सके, जैसे कि सेल्की से उनको डराना, फ्रेड्स को उड़ाकर उन पे फेंकना और वॉल्केनो इरप्शन फेक करना। निम इस सब की तैयारी कर ही रही होती है कि गैलीलियो निम से जैक का टूल बॉक्स लेकर उसके पास फेंक देता है ताकि जैक बोट को जोड़ सके और वापस घर लौट सके।
एलेक्स रोवर अलेक्जेंड्रा को निम की मदद करने के लिए आइलैंड पे जाने के लिए मना लेता है। वो अपने सूप और सैनिटाइजर पैक करके घर से निकलती है, मगर निकलने से पहले दोबारा सोचती है। एलेक्स रोवर उसे घर से खींचकर टैक्सी में बैठने पे मजबूर कर देता है। वो जहाज के जरिए आइलैंड के करीब पहुंचती है और वहाँ लोगों से डरते हुए बचते हुए बोट पे निम के पास जाने के लिए निकल जाती है। दूसरी तरफ आइलैंड पे बहुत सारे लोग आने लग जाते हैं। निम उन पे हमला करना शुरू करती है, मगर फ्रेड और उसके साथियों और सेल्की से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। तभी निम वॉल्केनो के पहाड़ पे चढ़ती है। उन लोगों में आया हुआ एक एडमंड नामी बच्चा निम को देख लेता है और उसका पीछा करता है। निम वॉल्केनो पे जाकर नकली वॉल्केनो इरप्शन दिखाती है, मगर पत्थर नीचे फेंकने के चक्कर में एक वॉल्केनो के अंदर गिर जाता है और वो वाकई में फट जाता है। आइलैंड पे आए हुए सब लोग डर जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। निम भी जल्दी से नीचे उतर जाती है ताकि उसे दोबारा चोट न लगे। तभी उसकी मुलाकात एडमंड से होती है और वो उससे पूछता है कि वो पहाड़ पे क्या कर रही थी। निम उसे कहती है कि वो यहाँ से चला जाए क्योंकि यहाँ रहना उसके लिए खतरा है। एडमंड उसे उसके साथ चलने का कहता है, मगर निम उसे कहती है कि मैं यहाँ रहती हूँ, मुझे यहाँ कोई मसला नहीं है। तभी एडमंड के पेरेंट्स उसे आवाज देकर बुला लेते हैं और सब बोट्स में बैठकर वापस शिप में चले जाते हैं। अलेक्जेंड्रा अब आइलैंड के करीब ही होती है कि उसे ढेर सारे काले बादल नजर आते हैं। बोट चलाने वाला उसे कहता है कि तूफान आने वाला है और सबको इससे बचना चाहिए। वो बोट वाला अलेक्जेंड्रा को पानी के बीच में उतार देता है और उसे कहता है कि वो यहाँ से चलकर किनारे तक जाए। वो अलेक्जेंड्रा को बाहर धक्का दे देता है और वहाँ से चल पड़ता है। तभी अलेक्जेंड्रा के पास एलेक्स रोवर भी आ जाता है और दोनों एक हेलीकॉप्टर के जरिए आइलैंड की तरफ निकल जाते हैं। अब इनका हेलीकॉप्टर उसी बादल में फंस जाता है और तेज बारिश की वजह से उनको बकेनियर्स की शिप पे लैंड करना होता है। शिप का कैप्टन उन पे गुस्सा करता है कि पूछे बगैर उन्होंने यहाँ लैंड कैसे कर लिया, लेकिन अलेक्जेंड्रा को मजबूर देखकर वो उनको अंदर ले जाता है। अलेक्जेंड्रा शिप कैप्टन को कहती है कि उसे आइलैंड पे जाना है, वहाँ एक बच्ची फंसी हुई है, मगर वो अलेक्जेंड्रा को पागल समझकर उसको इग्नोर कर रहे होते हैं क्योंकि उन्होंने आइलैंड पे निम को नहीं देखा होता। एडमंड इनकी बात सुन लेता है और वो अलेक्जेंड्रा को जाकर कहता है कि तुम पागल नहीं हो, वहाँ वाकई एक बच्ची है। अलेक्जेंड्रा ये बात सुनकर मजीद वक्त जाया नहीं करती और वहाँ से भाग निकलती है। कैप्टन और उसके पायरेट्स अलेक्जेंड्रा के पीछे भागते हैं ताकि उसको पकड़ सके। दूसरी तरफ जैक भी अपनी बोट सही करने में कामयाब हो जाता है और तूफान से निकलने की कोशिश करता है। इस सब में उसकी बनाई हुई बोट हवा की तेज रफ्तार से ऊंची लहरों की वजह से फिर से टूट जाती है और वो पानी में गिर जाता है। अलेक्जेंड्रा शिप की बोट चुरा कर आइलैंड की तरफ जाती है। निम उसे आता देख समझती है कि जैक आ गया है और वो सेल्की के ऊपर बैठ।
कर उसे बचाने जाती है, पर वो एक लड़की होती है। अलेक्जेंड्रा और निम जब समंदर के किनारे पहुंचते हैं तो तूफान भी ढल चुका होता है। अलेक्जेंड्रा उसे जगाती है और उसे बताती है कि मैं ही एलेक्स रोवर की राइटर हूँ। निम उसका भरोसा नहीं करती और उसे कहती है कि एलेक्स रोवर तो एक लड़का है जो इतनी एडवेंचरस कहानियाँ लिखता है, मगर तुम एक डरपोक लड़की हो जिसको मैंने बचाया है। एलेक्स रोवर को बचाने की जरूरत ना पड़ती। निम उससे नाराज होकर वहाँ से चली जाती है। तभी एलेक्स रोवर आता है और अलेक्जेंड्रा को कहता है कि तुम्हें निम के पास जाना चाहिए। वो नहीं मानती तो तभी एलेक्स रोवर भी उसे छोड़कर चला जाता है। अलेक्जेंड्रा उसे रोकती है मगर वो चला जाता है और उसे निम के पास जाने का कहता है। अलेक्जेंड्रा बड़ी मुश्किल से जंगल का रास्ता तय करके निम के घर के करीब पहुंचती है। निम उसकी मदद नहीं करती, लेकिन जब वो डरने लगती है तो निम लाइट लेकर उसके पास जाती है और उसे घर ले आती है। अलेक्जेंड्रा घर देखकर काफी हैरान रह जाती है कि एक आइलैंड के बीच में इतना प्यारा घर कैसे है। अलेक्जेंड्रा घर को अंदर से देखती है, जहां उसे जैक का पता चलता है कि ये एक साइंटिस्ट है और उसकी कामयाबी देखकर काफी इम्प्रेस होती है। बाहर आकर वो देखती है कि निम खाना बना रही है और उसके पास जाकर बैठ जाती है। निम उसे खाना देती है मगर वो नहीं खाती क्योंकि उसे गंदा लगता है। तभी निम उसको एलेक्स रोवर का ताना मारती है और मजबूरन अलेक्जेंड्रा को वो खाना खाना पड़ता है। अगले दिन सुबह वो सेल्की की वजह से उठ जाती है। वो कमरे से बाहर निकलकर निम को ढूंढती है तो निम बाहर अपने छत पे बैठी रो रही होती है और समंदर की तरफ देख रही होती है। अलेक्जेंड्रा उसके पास जाकर उसे हौसला देती है कि जैक आ जाएगा, मगर निम कहती है कि अगर वो जिंदा होते तो अब तक आ जाते। निम बहुत रोती है और अलेक्जेंड्रा समझ नहीं पा रही होती कि वो उसके लिए क्या करे कि तभी निम को गैलीलियो आता दिखता है और उसके साथ ही एक छोटी सी राफ्ट में जैक भी होता है। निम किनारे तक भागती है और जाके जैक के गले लग जाती है। जैक निम को एल्गे दिखाता है और वो ये देखकर काफी खुश होती है। तभी पीछे से अलेक्जेंड्रा भी आ जाती है और जैक से मिलती है। निम जैक को बताती है कि ये अलेक्जेंड्रा है, एलेक्स रोवर की राइटर। जैक भी ये देखकर हैरान होता है कि इतनी एडवेंचरस किताबें लिखने वाली एक लड़की है। यहीं से दोनों की कहानी भी शुरू हो जाती है। यहाँ हमारी मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.